हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं Pawan info tech channel. दोस्तों आज के इस विडियो में हम सीखेंगे एडोब Photoshop की मदद से यूट्यूब चैनल के लिए चैनल लोगो कैसे बनाते हैं और उसे थ्री में कैसे टाइप करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी हम अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले हम Photoshop को ओपन कर ले रहे हैं। आपको भी अपने कंप्यूटर में Photoshop को ओपन करना होगा। ध्यान रहे, अगर जो आपके कंप्यूटर में Photoshop नहीं है तो उसे इंस्टॉल अवश्य कर लें। उसकी वीडियो अगर जो देखनी हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक हमने वीडियो का लिंक रखा है, उसे क्लिक करके आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जब Photoshop ओपन हो जाए तो फाइल को क्लिक करना है और न्यू को क्लिक करना है। न्यू को क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अगर जो कोई और भी मापक हो तो यहाँ पे इंचेज को ले लेना है और इंचेज को लेने के बाद विड्थ में 3.24 और हाइट में 3.27 ले लेना है, जो कि बहुत ही एक्चुअल साइज होती है यूट्यूब चैनल के लोगों के लिए। और यहाँ पर ओके को क्लिक कर देना है। जैसे ओके को क्लिक करते हैं तो देखें हमारे पास एक पेज यहाँ पर बनकर आ गया है। अब दोस्तों इसके लिए अगर जो कोई आप अलग कलर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं और अगर जो कलर नहीं देना चाहते तो कोई बात नहीं। अब चलिए दोस्तों इसे इस पेज को थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं और पुनः हम एक नया पेज ले लेते हैं। अब नए पेज में आप कोई भी साइज ले सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं इंटरनेशनल पेपर को लेकर ओके कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक शेप बनाना है, तो चलिए शेप के लिए हमने शेप को क्लिक किया और यहाँ पर एक शेप मैंने ड्रॉ कर लिया। देखिए हमने शेप को ड्रॉ किया तो यहाँ पे रेड कलर में फिल होकर आ रहा है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले से ही रेड कलर यहाँ पर था। अब यहाँ मूव टूल को सिलेक्ट करके इस शेप को मूव कर लेंगे अपने पुराने वाले पेज पर, जो कि अभी हमने बनाया था। अब इसे ध्यान रखिएगा, कंट्रोल टी करके इसे हम शिफ्ट के साथ कॉर्नर से छोटा कर लेंगे। तो चलिए हम इसे लाकर यहाँ इस पेज पर रख देते हैं, थोड़ा सा और इसे हम छोटा कर दे रहे हैं। छोटा करने के बाद दोस्तों ध्यान रखना है, अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से अल्ट बटन प्रेस करके रखना है और इसकी कई प्रतिलिपि तैयार कर लेनी है, जैसा कि अभी आप डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और कई प्रतिलिपि तैयार करने के बाद दोस्तों देखेंगे तो स्क्रीन भर चुका है। अब इसमें आपको एम बटन प्रेस करना है और इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक कर ब्लेंडिंग ऑप्शन को क्लिक कर देना है और यहाँ से कलर ओवरले को क्लिक कर देना है और इसे अलग अलग कलर दे देना है। चलिए हमने इसे ओके कर दिया। एक कलर हमने ब्लू कर लिया, दूसरे वाले को हम एक दूसरा कलर देना चाहते हैं तो इस पर राइट क्लिक करें, ब्लेंडिंग ऑप्शन और कलर ओवरले, ये भी देखेंगे तो ब्लू हो गया है। यहाँ से कलर को क्लिक करके हम यहाँ से पिंक कलर ले ले रहे हैं और ओके। अभी हमारे पास दो कलर हो गया। फिर तीसरे वाले शेप को हम सिलेक्ट कर ले रहे हैं और एम बटन प्रेस करके इस पर राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शन को क्लिक कर कलर ओवरलैप से कोई एक दूसरा कलर दे दे रहे हैं, जैसे कि ये वाला कलर। ओके और ओके। अभी देखते हैं तो एक और रेड कलर में बच रहा है तो इसे सिलेक्ट कर लेते हैं हम और इस पर राइट क्लिक करके हम ब्लेंडिंग ऑप्शन लेकर इसे एक और कोई कलर दे देते हैं। चलिए कलर ओवरले कर ले रहे हैं और यहाँ से हम इसे हल्का सा येलो कर ले रहे हैं, येलो और ओके। अब देखेंगे दोस्तों हमारे पास बहुत सारा यहाँ पे शेप हो गया है, तो इसे एक एक करके थोड़ा सा शेप हम साइड कर दे रहे हैं नीचे की तरफ। रेड कलर में देखें हमारे पास दो शेप है, तो एक शेप को और साइड कर लेते हैं। अब यहाँ पर इसे इसके ऊपर रखना है, कंट्रोल टी करना है और इसे थोड़ा सा आपको रोटेट कर देना है, थोड़ा सा रोटेट करना है और एंटर की प्रेस कर देना है। अब वैसे ही दोस्तों अब इस पर आपको लाना है येलो कलर और येलो कलर को ऊपर करना होगा तो कंट्रोल और क्लोज ब्रेस की को आप प्रेस करेंगे। जैसे क्लोज ब्रेस को प्रेस करेंगे तो यह ऊपर की तरफ आ जाएगा। इसे भी पहले रेड वाले के ऊपर सेट कर लेना है और इसे भी थोड़ा सा आपको घुमा लेना है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। चलिए हमने इसे भी घुमा दिया। इसके बाद हम ये पिंक वाला ले ले रहे हैं, पिंक वाले को उस पर रेड वाले के ऊपर ला के रख लेना है। ये इस पे सेट हो चुका है। अब इसे ऊपर करने के लिए कंट्रोल और क्लोज ब्रेस को प्रेस करते जाएंगे तब तक जब तक कि यह ऊपर ना आ जाए। उसके बाद आपको कंट्रोल टी करना है और पुनः इसे रोटेट कर लेना है। चलिए हम इसे रोटेट कर लेना है। देखेंगे तो हमने इसे यहाँ पर रोटेट कर दिया। रोटेट करने के बाद दोस्तों देखेंगे तो एक और कलर यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, इसे भी सिलेक्ट करके ऊपर ला लेंगे और इस रेड वाले कलर पे इसे भी हम छोड़ देंगे। फिल हो गया। अब आपको फिर से कंट्रोल और क्लोज ब्रेस की को क्लिक करना है ताकि यह ऊपर आ जाए और कंट्रोल टी कर देना है सिलेक्ट करने के लिए। और यहाँ पे देख रहे हैं जहाँ पे माउस पॉइंटर है, जैसे इसके बॉर्डर के साइड में लाएंगे अपने माउस पॉइंटर को तो यह टेढ़ा सा डिस्प्ले होने लगेगा रोटेट ऑप्शन के जैसे। तो इसे आपको क्लिक करके और रोटेट करते जाना है तहां तक जब तक कि आपको ये अच्छा ना लगे कि हाँ ये वाला हमें पसंद है। तो चलिए इसे हम यहाँ पर छोड़ देते हैं। इसे छोड़ने के बाद देखें एक और रेड कलर का यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, इसमें हमने सेलेक्ट किया और इसे वापस लाके पुनः रेड वाले पर इसे हम फील कर दे रहे हैं, मतलब ताकि यह सेट हो जाए। सेट होने के बाद कंट्रोल और क्लोज ब्रेस को क्लिक करते जाएंगे ताकि यह ऊपर आ जाए। ऊपर आने के बाद कंट्रोल टी करेंगे और इसे भी रोटेट कर लेंगे। तो चलिए इसे रोटेट कर लेते हैं। तो देखें दोस्तों हमने इसे रोटेट कर दिया। अब रोटेट करने के बाद से कोई खास आपको लुक नजर नहीं आ रहा होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको क्या करना है कि इस पर राइट क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट तैयार कर लेना है। जब भी Photoshop में आप कोई डिजाइन करें तो उसका डुप्लीकेट जरूर तैयार कर लें। तो चलिए हम इसके डुप्लीकेट पेज पर कार्य करेंगे और एक पेज को कुछ देर के लिए साइड रखेंगे। तो हम डुप्लीकेट पेज पर कार्य कर रहे हैं। इस पर ध्यान रखना है दोस्तों, सबसे पहले रेड वाले पर क्लिक करना है और शिफ्ट बटन दबाए रखना है। फिर ब्लू वाले पर राइट क्लिक करना है और उसे जो इसका नाम है उसे क्लिक कर देना है। हमने अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड में शिफ्ट बटन दबाए हुआ है और सभी शेप को आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कंट्रोल टी करना है। देखेंगे सब के सब एक साथ सेलेक्ट हो चुके हैं। अब कॉर्नर से यहाँ से थोड़ा सा छोटा कर देना है। चलिए हम इसे थोड़ा सा छोटा कर दे रहे हैं और इसे सेंटर में लाकर छोड़ दे रहे हैं। अब आप देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत सा यह पेज आपको डिस्प्ले हो रहा होगा। बिल्कुल ही सेंटर में हम इसे ला देंगे और सेंटर में लाने के बाद से एंटर की प्रेस कर देंगे। अब देखेंगे दोस्तों तो ये पेज बहुत ही खूबसूरत नजर आ रहा है। अब ये जो बैकग्राउंड है, इस बैकग्राउंड को हम इरेज कर रहे हैं। देखेंगे बिल्कुल ही एक खाली खाली नजर आ रहा है। अब दोस्तों इस पर आपको एक टेक्स्ट टाइप करना है। अब उसके बाद दोस्तों आपको पुनः एक नया पेज ले लेना है और नए पेज के ऊपर आपको टेक्स्ट टूल से अपने चैनल का नाम टाइप करना है। हमने हैंगर बना दिया। अब इसमें टाइप कर दे रहे हैं Pawan info tech. अभी आपको डिस्प्ले नहीं हो रहा होगा। चलिए इसे हम कंट्रोल ए करके थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, सेलेक्ट करके। अब आप देख रहे होंगे तो ये थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा होगा। थोड़ा सा और इसे बड़ा कर दे रहे हैं हम। अभी देख रहे हैं Pawan info tech नजर आ रहा है। चलिए थोड़ा सा इसे और हम बड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। कंट्रोल टी और यहाँ से इसके बीच की दूरी को थोड़ा सा हम बढ़ा दे रहे हैं ताकि आपको स्पष्ट रूप से यह दिखाई दे। ये काफी बीच में दूरी आ गई, तो चलिए इस दूरी को हम कम कर देते हैं। इसको हम 60 कर दे रहे हैं, 60। अभी अच्छा लग रहा है, तो चलिए इसे थोड़ा सा हम छोटा कर देते हैं। अब कंट्रोल ए, अगर जो हम इसके फॉन्ट को स्टाइल को बदलना चाहते हैं तो यहाँ से बहुत से स्टाइल मिल जाते हैं, आप यहाँ से स्टाइल बदल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सा स्टाइल हमें पसंद आता है। ये वाला टेक्स्ट हमने सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्त, अब इसके बाद दोस्तों इसका आउटलाइन सेट करना है, तो उसके लिए मूव टूल को सिलेक्ट कीजिए और एम बटन को प्रेस कीजिए और इस पर राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शन में चले जाइए। ऑप्शन में जाकर यहाँ पर आपको स्ट्रोक लगाना है और स्ट्रोक के कलर को आपको ब्लैक रखना है। ब्लैक रखते हैं तो ये येलो पे बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो देखें हमने Pawan info tech टाइप किया हुआ है और ओके कर दिया। अब उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल, अगर जो आपके कंप्यूटर में आई कैंडी प्लगइन्स है तो उसका उपयोग करके इसे थ्री डी में बना सकते हैं। चलिए हमने आई कैंडी को क्लिक कर दिया और यहाँ convert to smart art object को क्लिक कर दिया। ऐसा क्लिक करते ही हमारा आई कैंडी ओपन हो जाएगा और यहाँ पर हम इसे थ्री डी में डिजाइन कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे थ्री डी हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये थ्री डी बन के तैयार है, हमने ओके कर दिया। अब देखेंगे तो ये कुछ थ्री डी में नजर आएगा, दिख रहा है। तो इसे हम कंट्रोल टी करके अपनी इच्छा अनुसार व्यवस्थित कर ले रहे हैं। अभी आप देख रहे हैं, और जब यह आपको पसंद आए तो अब इसे ड्रैग करके अपने पुराने वाले पेज पर लेके चले जाएं जहां पर आप अपना लोगो डिजाइन कर रहे थे। देखें हमने पुराने वाले पेज पर अपने ला के यहाँ पर रख दिया। अब यहाँ पर पुनः इसे कंट्रोल टी करके हम इसे अपनी इच्छा अनुसार व्यवस्थित कर ले रहे हैं। तो देखिए फाइनली हमने इसे तैयार कर दिया Pawan info tech. यदि आप भी बनाना चाहते हैं तो इसकी मदद से बना सकते हैं, या अगर जो आपको बनाना नहीं आता है तो सेम सेम लोगो आपको पसंद आ रहा है या फिर आपको जैसा भी पसंद हो तो आप हमें ऑनलाइन ऑर्डर दे सकते हैं। हम आपके लिए लोगो बनाकर दे देंगे। चलिए अब इसे सेव कर लेते हैं। तो सेव करने के लिए आपको फाइल में जाना है और सेव को क्लिक कर देना है। सेव को क्लिक करते वक्त दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि इसे चैनल लोगो के नाम से ही सेव करना है ताकि ये तुरंत आपको पता चले। तो हमने यहाँ पे नाम दिया चैनल लोगो और इसे एक बार पीएसडी में सेव कर लेना है ताकि भविष्य में कभी एडिट करना हो तो आप पुनः एडिट कर सके। तो हमने इसे सेव कर दिया और सेव करने के बाद पुनः कंट्रोल शिफ्ट एस किया सेव एज के लिए और यहाँ पर हम इसे पीएनजी में सेव करेंगे। तो हमने पीएनजी सेलेक्ट किया और सेव को क्लिक कर दिया और यहाँ पर ओके। अब इसे मिनिमाइज करते हैं और अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर आकर देखते हैं। तो देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है चैनल लोगो और यहाँ पर भी डिस्प्ले हो रहा है चैनल लोगो। तो एक पीएसडी है और एक हमारा पीएनजी है। तो इस पर राइट क्लिक करके और यहाँ पर प्रीव्यू को क्लिक करते हैं। तो देखें हमारे चैनल का लोगो यहाँ पे एचडी में डिस्प्ले हो रहा है, Pawan info tech. तो चलिए अब इसे हम कर देते हैं क्लोज। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।